Hello students, this is our GK online class. So open your GK book, page number 12. This is our third chapter, playing with letters. Letters के साथ खेलना। जो इंग्लिश में अल्फ़ाबेट्स होते हैं ए टू ए से लेके जेड तक, उन्हें हम लेटर्स बोलते हैं। तो लेटर्स के साथ खेलना। What do you do when you have time but nothing to play with? What do you do? आप क्या करोगे? When you have time, जब आपके पास टाइम होता है, समय होता है, but nothing to play with, लेकिन खेलने के लिए कुछ नहीं होता। Use words to play games, words को यूज़ करो और क्या करो, गेम्स को खेलो। Try to play these three games. नीचे थ्री तीन गेम्स दिए हुए हैं, तो आपको क्या करना है, इन तीनों गेम्स को खेलने की कोशिश करनी है। ओके, तो आपको आज किससे खेलना है, वर्ड्स से, शब्दों से, और इंग्लिश के जो लेटर्स हैं अल्फ़ाबेट में आते हैं, जो अक्षर आते हैं उनसे। Use the letters of these long words to make words having two or more letters from each of them to fill in the blanks. नीचे ब्लैंक्स दिए हुए हैं आपको, और उससे पहले आपको लॉन्ग वर्ड्स दिए हुए हैं, लंबे शब्द दिए हुए हैं। इंग्लिश में आता है ना आपके ब्यूटीफुल, इम्पॉर्टेंट, रेफ्रिजरेटर, तो ये आपको शब्द दिए गए हैं, वर्ड्स दिए गए। इनसे आपको क्या करना है, इनमें जो लेटर्स आए हुए हैं उनसे आपको ऐसे वर्ड्स निकालने हैं जिनका कोई मीनिंग निकलता है। Okay, one small word from each of the big word has been made for you. इन बड़े वर्ड्स से एक एक छोटा वर्ड्स आपके लिए ऑलरेडी बनाया हुआ है, इसके बाद के आगे के आपको बनाने हैं। जैसे beautiful, B E A U T I F U L, beautiful मतलब सुंदर। तो आपको क्या करना है, इसमें से बनाया हुआ है बी यू टी, तो इधर है बी यू टी, इसी वर्ड में से कुछ लेटर्स लिए हुए हैं और एक नया वर्ड आपके लिए बनाया है। इस तरह आपको भी वर्ड्स बनाने हैं। जैसे मैंने बनाया है eat, E A T, eat, वो बन गया। ईट मतलब आप कुछ खाना खाते हो तो यू आर ईटिंग फूड, आप खाना खा रहे हो तो आता है ना ईट, तो ये एक वर्ड है। Tub, T U B, tub, tea, T E A, tea, tea मतलब चाय। इसी तरह मैंने इनमें वर्ड्स बनाए हैं, ब्लू, लाइफ, फ्लूट, बांसुरी, table. Okay, important, I M P O R T A N T, important.
ज़रूरी। तो इससे मैंने वर्ड्स बनाया, इससे वर्ड बनाया हुआ है pot, P O T, pot already बनाया हुआ है। फिर मैंने कुछ वर्ड्स बनाए हैं air, rate, top, arm, aim, iron, not. तो इस तरह आप भी इनसे वर्ड बनाना। ओके, रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर का एफ आई जी दिया हुआ है, फिर इसमें से बनाए हुआ देखो एफ आई जी। ओके, तो मैंने कुछ वर्ड्स भी बनाए हैं। इधर देखिए आप, A G E H I U, tie बांधना, गिफ्ट उपहार, फायर आग, फ्री फ्री, आफ्टर बाद में, एग्री सहमत। इस तरह से मैंने इनसे वर्ड्स, जो ये लंबे वर्ड्स हैं, बड़े वर्ड्स हैं, इनसे अपन ने छोटे-छोटे वर्ड्स बनाए हैं, लेकिन इनमें जो लेटर्स आए हैं वो लेटर्स हमने इन्हीं वर्ड्स में से लिए हैं। Okay, now B, this is a word box. यह एक वर्ड बॉक्स है। Start with the letter T, आपको टी से स्टार्ट करना है। And make a sentence that makes sense, और आपको एक ऐसा सेंटेंस बनाना है जो कोई ना कोई सेंस देता है। Each letter can be used only once, सारे लेटर्स हैं उनमें से हर लेटर केवल एक ही बार यूज होना चाहिए। You can move either horizontally and vertically, not diagonally. मतलब आप जो वर्ड्स बना रहे हो वो किस तरह से ले सकते हो, आप खड़े ले सकते हो, टेढ़े ले सकते हो, इस तरह से और इस तरह से आप ले सकते हो, लेकिन आप तिरछे इस तरह से नहीं ले सकते, डायगोनली तिरछा। तो हमें टी से वर्ड स्टार्ट करना है, तो कहाँ इसमें टी, ये रहा। तो मैंने बनाया है word T H I S this, P U double Z L E puzzle, is G double O D good. तो ये जो है वर्ड बॉक्स दिया हुआ है, उससे मैंने वर्ड बनाया है this puzzle is good. Okay, इसी तरह now make a word box, आपको भी एक वर्ड बॉक्स बनाना है फॉर this sentence, इस सेंटेंस से you write very well. तो मैंने बनाया है Y O U U W R I T E write, V E R Y very, W E double L well. इस तरह से मैंने ये वर्ड बॉक्स बनाया है। Okay, now see, this is a six letter word, ये सिक्स लेटर वर्ड है। Use each of the six clues to guess the letter. Okay, आपको ये जो लेटर्स हैं इनसे एक वर्ड बनाना है और ये क्लूज आपको दिए हुए हैं। Appears in race and not in each, ऐसा लेटर जो रेस में आया है लेकिन ईच में नहीं आया है, तो ए सी ई, ए सी ई ये तो दोनों में आया है, लेकिन रेस का जो आर है वो ईच में नहीं है, तो आर।
Appears in tune and not in true, जो ट्यून में आया है लेकिन ट्रू में नहीं आया, तो कौन सा है? एन। इसी तरह हमें इन सब में देखना है जो लेटर पहले में आया है लेकिन दूसरे में नहीं आया, जैसे केयर्ड और क्रूड, तो इसमें ए आया है, इसमें ए नहीं आया, तो हम ए भरेंगे। इस फिर उसके बाद now arrange the letters to get some name of the sixth planet from the sun. Sun का जो सिक्स्थ प्लैनेट है उसका क्या नाम है? तो इनमें से सर्च करो, एक नंबर पे क्या है? एस, दो नंबर पे ए, थ्री नंबर पे टी, फोर नंबर पे you, five number पे आर और सिक्स नंबर पे एन। तो क्या बन गया? हियर सैटर्न, शनि, शनि ग्रह होता है ना। सो सन, जो सन का सिक्स्थ प्लेनेट है उसका क्या नाम है? शनि, सैटर्न। इस तरह हमने इनमें से अरेंज करके एक नया वर्ड बनाया है। I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। Here cool fact, jumble and crosswords are all word games which often appear in newspaper and magazine. Magazine और न्यूज़पेपर में जंबल और क्रॉसवर्ड के गेम्स आते रहते हैं, आते हैं ना, पजल वगैरह, वर्ड, वर्ग पहेली या फिर क्रॉसवर्ड्स, तो आपको ये न्यूज़पेपर में से बनाने चाहिए। This is good, okay.